Friends, welcome to HPGK. तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने भाग दो में पढ़ा था हिमाचल की नदियों की सहायक नदियों के बारे में, तो ऐसे ही अब मैं उससे रिलेटेड भाग तीन में कुछ mcq प्रश्न लेके आई हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप उनको बड़े ही आसानी के साथ सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने पहले प्रश्न की ओर। ब्यास नदी की सहायक नदियाँ हैं। ब्यास नदी, तो ब्यास को मैंने आपको रिलेट करना सिखाया है कि प्यास, तो प्यास किसको लगी थी? पार्वती को। और इतनी प्यास लगी थी कि वो पानी के बिना रह नहीं पा रही थी और उससे गल भी नहीं हो रही थी। तो क्या ऑप्शन बन गई इसकी? बिनवा और न्यूगल, यानी कि पानी के बिना उसे गल नहीं हो रही थी, किससे? पार्वती से। तो ब्यास नदी की सहायक नदियां बन गई बिनवा और न्यूगल। तो फ्रेंड्स, हमारा दूसरा प्रश्न है, रावी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो ऑप्शन ए है बुद्धिल, स्यूल, बी गिरी, बाटा, न्यूगल या पुंग, पार्वती या फिर बिनवा। तो जैसे कि मैंने आपको इसकी पहले ही ट्रिक बताई थी रवि के बारे में कि रवि क्या था, एक दल का मतलब उसका दल था और उस दल के आधार पे वो हर जगह दादागिरी करता था, ठीक है। तो स्कूल में जाके वो छात्रों को भी परेशान करता था, तो छात्रों से जाहिर सी बात है छतरानी बन गया और स्यूल यानी स्थूल से बन गया स्कूल। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्या ऑप्शन होनी चाहिए इसकी। तो इसकी ऑप्शन है ए बुद्धिल और स्यूल, यानी बुद्धिल इसमें भी दल आया और स्यूल यानी स्कूल। तो स्कूल में जाके क्या करता था वो, छात्रों को परेशान करता था, हर किसी पर मतलब दादागिरी दिखाता था अपनी। तो फ्रेंड्स, हमारा तीसरा प्रश्न है, सीर खड्ड किसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है? सीर खड्ड। अब जब आप, जब भी आप इस सीर के बारे में सोचेंगे या कहीं पर भी पढ़ेंगे तो आपको एकदम से याद आ जाना चाहिए कि वो पीता था और हमारा सिर यानी दिमाग खाता था। तो ये बात तो सत्य है कि जब भी कोई पीता है तो हमारा सिर खाता है यानी हमारा दिमाग खाता है। तो इसकी ऑप्शन मैं बताती हूँ आपको और आप खुद गेस कीजिए। नंबर ए सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है आपको याद आ गया होगा। तो इसका जो आंसर है वो है सतलुज, क्योंकि ये बात तो सत्य है कि पीकर हर कोई हमारा सिर यानी दिमाग खाता है। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, पुंग खड्ड किस नदी की सहायक है? पुंग खड्ड, तो इसके ऑप्शन है ब्यास, रावी, यमुना और चिनाब। तो फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है ब्यास। ब्यास यानी प्यास। प्यास के कारण क्या होता है, हम जैसे पंगु से बन जाते हैं, बैठ जाते हैं, मतलब इतनी प्यास लगती है कि हमसे चला भी नहीं जाता। तो पंगु यानी जब कोई चल फिर नहीं पाता किसी चीज़ के कारण तो उसको पंगु बोलते हैं। तो हम पंगु को रिलेट करेंगे पुंग से, तो पुंग यानी प्यास यानी ब्यास। तो आप इसको अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। अब है हमारा प्रश्न पाँच, बाणगंगा किसकी सहायक नदी है? बाणगंगा। तो मैंने बताया था आपको कि चाहे पार्वती को गंगा का पानी ला दो, चाहे तो खड का पानी ला दो, क्योंकि उसे क्या लगी थी? बहुत ज़ोरों की प्यास लगी थी। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे इसकी ऑप्शन क्या है। तो बताइए फ्रेंड्स, सतलुज, ब्यास, यमुना या रावी? हाँ तो इसका आंसर है ब्यास। ब्यास यानी प्यास। तो अब हम अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हिमाचल की सबसे लंबी नदी है, लंबी नदी। तो हिमाचल की जो सबसे लंबी नदी है तो उसको आपको कैसे पहचानना है ये मैं आपको बताती हूँ कि आपने सभी हिमाचल की जो पाँचों नदी हैं उनमें आपने देखना है कि सबसे लंबा नाम किस नदी का आ रहा है। तो सबसे लंबा नाम तो आपको पता ही होगा, जैसे कि सतलुज, रावी, चिनाब और यमुना। तो बताइए फ्रेंड्स, किसका सबसे लंबा नाम है? सतलुज का। तो इस हिसाब से हम बस ऐसे ही रिलेट करके याद करेंगे कि हिमाचल की सबसे लंबी नदी जो है वो सतलुज है।